नमस्कार जय जोहार संगवारी हो आप मन देखा तो 36 गड़ तक मैं हो आप मन संग पूजा शर्मा मोर संग मही मोर सही होगी अक्षे दूबे साथी लगातार एक के बाद एक जो 36 गड़ के कानून व्यवस्था है एक हर उपर सवाल उठत जा थे जब से साय सरकार बने है तब से कतका सारा घटना गया हाँ पर घटित होगे रोज हर घटना के बारे में हमन आप मन से चर्चा कर थान और जिन सबसे जादा चर्चा विशय में हमन कर रहा थान एक तो बलोदा बसार हिंसला लेके कथित मौब लिंचिंग जो आरंग में हो इसे लेकिन अब एक बार फिर ऐसी तरह से घटना घटे के आरोब जो है वो कॉंग्रेस को तीले लगाएगे बतादन की बस्तर के एक लड़का है जो राइपूर में पढ़ातरी से लिफ्ट मांगी से दूजन और पीट-पीट के माट डरीस यह पूरा तमाम मुद्दला लेके जो दिपक बैज है पिसी से चीफ तेने एक प्रेस कॉंफरेंस करीज जिमा हो हा इस पश्चत तोर पर यह कहत हुए नजराई से कि ओकर कसूर सरकरीज है कि आदिवासी रहिस हो हा यानि कि बस्तर में भी अगर आदिवासी सुरक्षित नही दिपक बैज बहुत मामलल लेके यहां पर जो सीएम विश्णुदेव साहे तेला गिरत नसराईस लेकिन इस सब के बीच में भले ही कतित यह मौब लिंचिंग के बात कॉंग्रेस कहात हो ही हो लेकिन अगर मौब लिंचिंग के जिसे नामल अगर हम इतर रगदन तक कही न क के बाद एक अतेक अकन घटना घटित हो गए कि मुला नहीं लगा थे कि अभी 36 गड़े में कुछ रहात के खबर के बारे में कम बात कर रहा था लेकिन घटना के बारे में हिंसा के बारे में ज़रूर बात कर थैं आखिर अतका लचरते इसे कानून विवस्था हो गए बिलक आपना याद होई एक समय जब भूपेश प्रखल के सरकार रही तब एक छात्रवास्मा बड़े घटना हो रही बिलकुल एक आदिवासी बालिक्या के साथ एक मामला लेके बीजे प्यारम कितना श्वर्गुल करे रही बहुत जाता और करना भी रही रही एक विपक्ष के मतल अगर दुर्खटना भी हो थे को यह एक्सिदेट भी हो थे अहुं अगों बहुत बड़े लापरवाही सामने आते कोई फैक्टरी में इस्पोर्ट हो थे अहुं बहुत लापरवाही सामने आते बिलकुल वखरबाद जिन हत्या के मसला है ते खर बारें तो फेर वाई पुरा देश भर्मा बात हुआ थे लोकस्वावी मां मामला पुर्षिस हाला कि अभे मां इंकार कर थे जन सत्ता पक्षवाला है तेन मन मतलब 36 गड़ा जन बीजेपी हाव है तेने इंकार कर थे कि यह मां लिंचिंग नो है आउ कुछ हुए बिरिज महान अगरवार के अभरबात तहां फेर एक नमगटना घट थे लोहनीगुडा के रहिया लड़का जन बीचारा रायपूर आए है ओक कोई में लिप्ट मांग थे पुलिस के यहीं बोलना है पुरा मामला मां ओही बातलों मई रखा था कौन के लिप्ट मांग थे ओकर बाद दूजन ओकर पि एक मां भर्म के इंगल है और एक प्राधिक शरूप वाला घटना है लेकिन दुनों घटना राजधानी में होते और यह मां सरकार चिंता जाहिर ओ तरीके से नहीं करा थे जैसे करना चाहिए अब कॉंग्रेश के प्रमुव दिपकव यह मामलारा रख्थे के अाधिवासी मुख्यमंत्री है और आधिवासी के राज में एक आधिवासी लईका के अध्या कर दिये जाते हूए और सभाविक तोर्पे अगर राजनिती में कोई व्यक्तिला प्रतिकात्मक तोर्पे ही सही कोई पद दिये जाथे जब कोई धलीत व्यक्ति लबाइठाए जाथे बड़े पद मां काबर धलीत होए अल्व संक्यक होए या आदिवासी होए इंखर चर्चा काबर होथे एक आम तोर में माने जाथे के एमन हमेशा से उपेक्षित रहे है उपेक्षा के शिकार हो है आज जब मुक्षमंत्री के तौर मां विष्ट्योय सायब बैठे है लेकिन ओही राजधानी मां एक आदमी के जन आदिवासी लाइका है जन बस्तर लेया है रायपूर मां ओकर हत्या कर दिये जाते है उहू पढ़े बार अखर भविश के बारवी में सोचना चाहिए तो ये सिर शासन के स्वरूप है तो पेश करतें पहली भी एखर पहली भी जिक्र करें हूं कि जब भी कोई राम राज के परीकल्पना करते तो परीकल्पना में यह बात नहीं होते है यहां तो हर रोज होए है तो यह बहुंव बड़े चिंता के विशाय ओ कर बात कहने तहना सब्सक्राइब करें लेकिन भई सतनामी समाज लेकर यहां पर मुद्दा गरम हुए सब देखातन की सतनामी समाज लेकर आवाज उठाते हैं विजेपी खूद कहाते कि कॉंग्रेस कोती ले यह पूरा घटना ला आहूत करेगे दी से कारवाई भी होतरी से संसद में सदन में 11 जन सांसद बैचे ही हैं 36 कड के का लगते आप मला का यह मुद्दा वहां पर नहीं करने या उठाना चाहिए वह संद में लिए तना यह हैं मुस का खिछिम के कुछ हमान के कुछ दुरगून यही यह के जैन राज्तिक चेतना होना चाहिए इतना ज्यादा कमी है यह कि च्क्रवक को आंधरन भी नहीं नहीं हो पाए मैं याद नहां चाहत हूँ जब 36 गर्मा नस्बंदी कांड़ हो रही है तो मौत अगर यूपी बिहार कोई अनिराज में होती है तो बहुत पड़े एक कांड़न चिर जाती है मौब लिंचिंग के घटना ला उखर नहीं है लेकिन हमार ही आकमन नहीं है तो इतना कैपेबल है कि वह अपन मसला ला अपन मुद्दा ला तरीके से उठा लाए लेकिन अफ्सोस के बात है कि 36 गर्मा सिर्फ और सिर्फ नेता है तिन मन अपन नॉर्मल से बात कर ही एमा कोई म आसंगित्ता वो तरीके से नहीं दिखाया संतोष पांडे भी भाषन दिये है एक थो बिंदु इसे नहीं है जला कहया से कि यार ये तो गजब उठा है बहुत बहतरीन बात बोले है मिल्कुल एमा इसे कुछ भी नहीं है काबर जेन बात बोले है ओ सिर्फ एक निराधार आ चुनावी सभाए अब संदोष पांडे भी जन भाषन दिये है और कोई चुनावी सभा टाइप के ही दिये है लेकिन जन दिन यहीं 11 नेता मन 36 गड़के जन असली मुद्दा है तो फेर बात बन जाहीं अब है कॉंग्रेस देखो बीजेपी वाले बंदु सत्तामी समाज के अब अगर एक जोचना महांत अब जोचना महांत का यह मुद्दा उठा है का अगर प्लानिंग है तो अगर एक कुशल विपक्ष के तौर पर अगर भुमिका निभाना है तो सतामी समाज के मुद्दाला चंद सेखर आजाद ले पहली जोचना महांत उठा देना चाहिए बिल्कुल कबर के 4 जुलाई को तो चंदर शेखर आजाद आने माला है और मुला लगते कि अगर जोचना महां जूड़े हो इसके सेती बॉब लिंचिक मामला में अकलेश यादो जरूर आवाज उठाई भले ओकर जो आवाज है तेला दुबारा यहाँ पर काउंटर करें कोशित संतोस पांजिश जरूर करी से लेकिन जेन हिंसा जेन आगी लगे है छत्तिस गण में जेकर चिंगारी अभी तक नहीं बूचा है बलौदा बसार के देखार बारे में कोनों चर्चा नहीं करी से अगोरा है सत्नामी समाज ग्रावाकई जी से आप मन का हात रहो कि भई इमन का आओ उखर मन के जो गुस्स है और यहाँ पर शांती के जो यह चोला अपना ले बहुत अगन बात है आप मनला का लगते का वाकई जो सांसद है लगातार बीजेपी कॉंग्रेस दुनों एक दूसरा के उपर आरूप लगाते बलोजा बजार हिंसा लले के का उखर मन के यह जो गूंज है यह आवाज है सदन में गूंजना ची यह का रहा है आप मन के कमेंट करके जरूर आओ सब्सक्राइब करो ताकि बहुत जल्द हमाने एक लाग बहुत जान इही विनम्र अपील के साथ में अउमोर्च सहयोगी अक्षे आप मन से ले थन विदा देखात रह चतिस गरता जैजोहार नमस्कार झाल